नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel technical delight में। दोस्तों, जैसा कि आज हम एक इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लेके लेके आए हैं आज, भारत के प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान और वन्य जीव अभ्यारण्य, जहां से एक नंबर का क्वेश्चन आप सभी को किसी न किसी प्रतियोगी परीक्षा में देखने को मिलता है। तो चलते हैं अपनी स्लाइड्स पे। पहला हमारा स्टेट है राजस्थान। देखिए राजस्थान में क्या है, केवलादेव, रणथंभौर, सरिस्का, मुकुंदरा हिल्स राष्ट्रीय उद्यान और घना पक्षी राष्ट्रीय उद्यान, जिसमें रणथंभौर और सरिस्का आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मुकुंदरा हिल्स, ये तीनों आपको मैक्सिमम क्वेश्चन में देखने को मिलेगा। और माउंट आबू वन्य जीव अभ्यारण्य है ये आपका, माउंट आबू वन्य जीव अभ्यारण्य। तो ये छः आपके महाराष्ट्र राजस्थान में हो गए आपके। ओके, इसको आप बार बार आप देखिए, केवलादेव, रणथंभौर, सरिस्का, मुकुंदरा हिल्स, घना पक्षी राष्ट्रीय उद्यान और माउंट आबू वन्य जीव अभ्यारण्य, ये आपके राजस्थान में है। ओके, उसके बाद मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में आपका कान्हा, पेंच, पन्ना, सतपुड़ा, वन विहार, बांधवगढ़, संजय गांधी, माधव राष्ट्रीय उद्यान। उसके बाद ये दोनों अभ्यारण्य है आपका रातापानी और राष्ट्रीय चंबल। तो जिसमें आपको पन्ना, पेंच, कान्हा ये इंपॉर्टेंट है आपका, और बांधवगढ़ और संजय ये पांचों इंपॉर्टेंट है आपके। और ये पन्ना इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि यूनेस्को द्वारा विरासत विश्व विरासत सूची में मतलब उसकी हेरिटेज में शामिल किया गया है, यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में इसको शामिल किया गया, इसलिए ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है पन्ना राष्ट्रीय उद्यान। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। और बांधवगढ़ में क्या है आपका, सफ़ेद बाघों के लिए प्रसिद्ध है, मैंने यहाँ पे मेंशन किया हुआ है, तो आप यहाँ से देख सकते हैं। ओके, नोट में ये आपका कि गुजरात के गिर नेशनल पार्क में कुछ एशियाई शेरों को मध्य प्रदेश के पालपुर कूनो में पालपुर कूनो अभ्यारण्य में बसाने को सर्वोच्च न्यायालय ने स्वीकृति दी दी है और सबसे ज़्यादा राष्ट्रीय पार्क मध्य प्रदेश में ही है आपके। ओके, यहाँ पे प्रेजेंट में बाघों की संख्या 526 है। ओके, उसके बाद अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश में नामदफा और पखुई सेंचुरी है और नामदफा राष्ट्रीय उद्यान है अरुणाचल प्रदेश में। ओके, हरियाणा। हरियाणा में सुल्तानपुर, कलेसर दोनों राष्ट्रीय उद्यान है हरियाणा में। झारखंड में Betla, Hazaribagh, Dhima national park, Hazaribagh sanctuary है, दो ये दोनों नेशनल पार्क हैं आपके। झारखंड में बेतला, धीमा, बेतला राष्ट्रीय उद्यान इंपॉर्टेंट है, जिसमें कि ये सबसे ज़्यादा पूछा जाता है आपके पेपर में। उसके बाद उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में दुधवा राष्ट्रीय उद्यान आपका एक ही राष्ट्रीय उद्यान। उसके बाद आता है मणिपुर। मणिपुर में केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान, बहुत ही most most VVI very important है ये। इसमें क्या है आपका कि विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है ये, ठीक है। यहाँ पे एक डांसिंग डियर, जैसे यहाँ के राष्ट्रीय उद्यान वहाँ की वो वहाँ पे डांस करता है, डांसिंग डियर के नाम से भी जाना जाता है केबुल केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान को। तो इसलिए मणिपुर का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान बहुत इंपॉर्टेंट है ये। उसके बाद सिक्किम में कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान, कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान सिक्किम में है आपका। तमिलनाडु में है gulf of Mannar, Indira Gandhi, Annamalai, मदुमुलाई, प्लानी हिल्स, मुकुर्ती, नेल्लई और पॉइंट कैलीमर, ये दोनों सेंचुरी है। बाकी ये पाँचों राष्ट्रीय उद्यान है आपके। ओके, इंदिरा गांधी, मुदुमलाई, मुकुर्थी राष्ट्रीय उद्यान है ये आपके तमिलनाडु के अंदर। त्रिपुरा में है आपका clouded leopard national park, Tripura में आपका क्लाउडेड लेपर्ड नेशनल पार्क। उसके बाद आता है उड़ीसा, उड़ीसा में आपका भीतरकनिका, सिमलीपाल, ये दोनों इंपॉर्टेंट है। और चिल्का झील आपसे बहुत बहुत बार आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, चिल्का झील कहाँ पे है, तो उड़ीसा में है। ओके, इसके बाद आपका है मिजोरम। मिजोरम में है आपका मुरलेन, फोवंगपुई, डाम्फा, डाम्फा सेंचुरी है, ये दोनों राष्ट्रीय उद्यान है आपके मिजोरम में। ओके, मुरलेन, फोवंगपुई राष्ट्रीय उद्यान मिजोरम में। उसके बाद जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर दाचीगाम नेशनल पार्क, एकमात्र पार्क जहां जम्मू कश्मीर महामृग हंगुल पाए जाते हैं। ओके, दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान, इसीलिए क्वेश्चन में सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। उसके बाद सलीम और किश्तवाड़ और हेमिस हाई नेशनल पार्क, भारत का सबसे बड़ा नेशनल पार्क, भारत का सबसे बड़ा नेशनल पार्क हेमिस राष्ट्रीय उद्यान। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल में है आपका सुंदरवन, बुक्सा, जलदापारा, गोरुमारा, सिंगलीला, सिंगलीला, नेओरा वैली, ये राष्ट्रीय उद्यान आपके कहाँ पे हैं? पश्चिम बंगाल में, यानी वेस्ट बंगाल में। ओके, जिसमें कि सुंदरवन आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है। असम, असम में है मानस, काजीरंगा, ये दोनों, काजीरंगा जो एक सींग वाले गेंडे के लिए प्रसिद्ध है और मानस में एक सींग वाले गेंडे के लिए, एक सींग वाले गेंडे के लिए काजीरंगा प्रसिद्ध है आपका। ओके, उसके बाद नामेरी, राजीव गांधी और उसके बाद डिब्रू साइखोवा। तो काजीरंगा आपसे सबसे ज़्यादा पूछा जाता है काजीरंगा, क्योंकि एक सींग वाला गेंडा सिर्फ यहीं पे असम में ही पाया जाता है। ओके, आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश में आपका इंदिरा गांधी प्राणी विज्ञान park, Rajiv Gandhi Papikonda, Shri Venkateshwara national park, Nagarjuna Sagar और उसके बाद पुलकीट सेंचुरी है ये, और ये नेशनल पार्क है। तो पापीकोंडा और राजीव गांधी, इंदिरा गांधी प्राणी पार्क ये सबसे ज़्यादा आपसे पूछा जाता है। तेलंगाना, तेलंगाना में आता है कासुब्र, कासुब्रह्मानंदा रेड्डी और मुग्रावनी नेशनल पार्क, ये दोनों आपके तेलंगाना में हैं, दोनों आपके तेलंगाना में हैं। उसके बाद महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में आपका बोरीवली, चांदोली, तदोबा, गुगामल, नवागांव, मेलघाट राष्ट्रीय अभ्यारण्य। तो इसमें सबसे ज़्यादा आपसे ये पूछा जाएगा संजय गांधी वाला नेशनल पार्क महाराष्ट्र में कौन कौन से नेशनल पार्क में, जिसमें कि ये इंपॉर्टेंट है। अंडमान निकोबार, अंडमान निकोबार में है Sandal Peak, Mahatma Gandhi marine national park, Campbell national park, Mount Harriet national park, Rani Jhansi marine national park, South Button national park, जिसमें कि भारत का सबसे छोटा नेशनल पार्क, इसलिए आपका ये वाला इंपॉर्टेंट है सबसे ज़्यादा, South Button national park Andaman Nicobar में। ओके, हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश में है आपका Pin valley, great Himalayan, Rohilla, Kheerganga, Indrakala, Indrakila, Shikri Devi अभ्यारण्य, ये आपका हिमाचल प्रदेश में है। तो ग्रेट हिमालय सबसे ज़्यादा आपसे पूछा जाता है कहाँ पे है, तो हिमालय, हिमालय और रोहल्ला नेशनल पार्क हिमाचल प्रदेश में है आपका। ओके, गुजरात, गुजरात में है गिर, मैरीन, कच्छ की खाड़ी में नेशनल पार्क, उसके बाद ब्लैक बक, वसंदा और जंगली गधा अभ्यारण्य, ये आपका यहाँ पे गुजरात में है, अवस्थित है। उत्तराखंड, उत्तराखंड में जिम कार्बेट जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उत्तराखंड 1936 में बना भारत का पहला राष्ट्रीय पार्क, इसका पूर्व नाम हेली नेशनल पार्क था। तो कभी कोई क्वेश्चन आपसे पूछ देता है कि हेली राष्ट्रीय पार्क का नाम बदलकर अब क्या रखा गया, तो जिम कार्बेट नेशनल पार्क। अच्छा, जिम कार्बेट नेशनल पार्क का पहले नाम क्या था, तो हेली नेशनल पार्क। उसके बाद फूलों की घाटी, नंदा देवी, राजाजी और गंगोत्री नेशनल पार्क आपका उत्तराखंड में अवस्थित है। तो यहाँ पे आपके जितने भी नेशनल पार्क थे उसको मैंने यहाँ पे कंप्लीट किया। ये आपके सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में महत्वपूर्ण है। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो अपने दोस्तों में शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।